आजकल बाइक कंपनियों के बीच मार्केट में खरीदारों का दिल जीतने को होड़ मची हुई है। हीरो हो, होंडा हो या फिर यामाहा, बजाज या टीवीएस की बाइक, सब में एक से बढ़कर एक फीचर्स दिए जा रहे हैं जिससे कि लोगों का रुझान उनकी तरफ बढ़ सके। लेकिन इस वीडियो में हम बात करेंगे होंडा के उस बाइक के बारे में जिसका नाम है 2023 Honda Rebel 300। इसके बारे में सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए कि कहा यह जा रहा है कि उबड़ खाबड़ रास्तों का राजा है। दरअसल ऑटो कंपनी होंडा ने EICMA show के दौरान 2023 Honda Rebel 300 बाइक को लॉन्च कर दिया है। ये मोटरसाइकिल स्टैंडर्ड और ABS variant में आती है। शानदार परफॉर्मेंस के लिए नई बाइक में 286 सीसी के सिंगल सिलेंडर और 6 स्पीड गियरबॉक्स दिए गए हैं। इसके अलावा Honda Rebel 300 में LED light, LCD meter और गियर पोजीशन इंडिकेटर का सपोर्ट मिलता है। 2023 Honda Rebel 300 का डिजाइन शानदार है। इस बाइक में सिटिंग के लिए सिंगल सीट दी गई है। इसमें दो कलर कैंडी डीजल रेड और मैट ब्लैक कलर ऑप्शन मिलते हैं। इसके अलावा मोटरसाइकिल में 41 mm के फ्रंट फोक और रियर में ट्विन शॉक ऑब्जर्वर लगे हुए हैं, जिनकी मदद से बाइक को उबड़ खाबड़ रास्तों पर आसानी से चलाया जा सकता है। वहीं ब्रेकिंग के लिए बाइक के दोनों मॉडल में डिस्क ब्रेक मौजूद है। फीचर्स के बारे में बात करें तो होंडा ने अपनी नई बाइक Honda Rebel 300 में LCD meter दिया है, जिस पर गियर पोजीशन और फ्यूल कंपोजिशन की जानकारी मिलती रहेगी। इसके अलावा बाइक में 11.2 लीटर के टैंक के साथ साथ LED headlight, integrated DRL, wide handle bar, 16 inch के ऑयल व्हील और साइड माउंटेन एग्जॉस्ट दिया गया है। 2023 rebel 300 मोटरसाइकिल में 286 सीसी का single cylinder liquid cool powerful engine है, जो कि 27 HP power generate करता है। इसका पीक टॉर्क 27 Nm है। कंपनी ने 2023 Honda Rebel 300 के स्टैंडर्ड मॉडल की कीमत $4,749 यानी कि करीब 3,82,000 रुपए रखी है, जबकि इसका ABS variant $5,049 यानी कि करीब 4,06,000 रुपए में बिक रहा है। 2023 Honda Rebel 300 की भारत में लॉन्चिंग को लेकर कंपनी की तरफ से फिलहाल कोई जानकारी नहीं मिली है, मगर कयास लगाए जा रहे हैं कि इसे दिसंबर के मध्य में भारतीय बाजार में उतारा जा सकता है, जिसकी शुरुआती कीमत 3 से 4 लाख रुपए के बीच होने की संभावना भी जताई जा रही है। इस बाइक के डिजाइन की बात करें तो इसमें ईंधन टैंक और बड़े व्यास वाले पहियों पर मोटे टायर शामिल हैं। इसके साथ ही आपको इसमें दो colour option candy diesel red और मैट ब्लैक मेटलिक मिलते हैं। और इतना ही नहीं, इसके सस्पेंशन में 41 मिलीमीटर फ्रंट फोक और ट्विन रियर शॉक भी मिलता है। आपको बता दें कि ब्रेकिंग हार्डवेयर के तौर पर दोनों वेरिएंट्स में डिस्क ब्रेक शामिल है। फिलहाल ये बाइक लोगों के बीच में चर्चा का विषय बना हुआ है। भारत में इस बाइक की लॉन्चिंग जरूर नहीं हुई है, लेकिन भारत के लोग अभी से इस बाइक के आने का इंतजार कर रहे हैं और कहा जा रहा है कि महंगी होने के बाद भी इस बाइक को मार्केट में आने के बाद लोग खरीदने के लिए दौड़ दौड़ कराएंगे, क्योंकि इसकी कीमत पर मत जाइए, इसके लुक और इसके फीचर्स काफी जबरदस्त हैं। और सबसे खास बात ये कि ऐसे रास्तों पर भी ये बाइक चलेगी जिन रास्तों पर दूसरी गाड़ियों को ले जाने में आप 10 बार सोचते हैं। बने रहें live cities के साथ। यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम आपको खबरों से अपडेट रख सकें।